स्वागत है आप सभी का Shiv DP learning channel पर। NEET UG 2022, बस भगवान से दुआ करिए कि आपके नीट यूजी का जो डेट है वो पोस्टपोन्ड हो जाए। जी हाँ, धर्मेंद्र प्रधान जो शिक्षा मंत्री हैं उनकी बैठक होने वाली है और नीट यूजी जो है आपका 2022 का एग्ज़ाम इसे पोस्टपोन किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा उस उस बात की जानकारी आपको जल्द ही मिलने वाली है। अब आप कहोगे कि आप आप किस बेसिस पर बता रहा हो, तो मैं इसका पूरा प्रूफ देने जा रहा हूँ। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। जैसे ही कोई अपडेट आएगी मैं आपको सूचित जरूर करूंगा, ठीक है। देखिए हमारे पास यहाँ पर एक पेपर की कटिंग है, इसी में धर्मेंद्र प्रधान का भी नाम आएगा, आप ध्यान दीजिएगा। लिखा है हजारों स्टूडेंट ऐसे जिन्होंने सीयूईटी और नीट दोनों के लिए अप्लाई किया है। किसी भी स्टूडेंट को सीयूईटी एडमिट कार्ड आने के बाद पता चलेगा कि उसका एग्जाम डेट किस में है, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट को सीयूईटी परीक्षा जो है 15, 16 या 19, 20 जुलाई में किसी भी तारीख को पड़ती है तो इसके लिए नीट में शामिल होना मुश्किल होगा। अगर वह नीट चुनते हैं तो सीयूईटी छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि दोनों एग्जाम का सेंटर आसपास ही हो। इसके अलावा दो बड़ी बड़ी परीक्षाओं का प्रेशर एक साथ एक साथ परफॉर्मेंस भी बिगाड़ सकता है। तो इस इस मतलब कि अखबार के मामले से ये बताया गया कि सीयूईटी और जो नीट है इन दोनों का ये जो प्रेशर है स्टूडेंट एक साथ नहीं झेल सकते। तो अब आगे देखिए इसमें क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि ऐसे में शिक्षा मंत्रालय और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी nta को जल्द ही कोई फैसला लेना होगा। सूत्रों के अनुसार नीट यूजी 2022 डेट आगे बढ़ सकती है। देख ले बहुत बड़ी खबर है यहाँ पर, नीट यूजी 2022 डेट आगे बढ़ सकती है। आगे लिखा है इस संबंध में बैठक कर जल्द फैसला लिया जाएगा। बताया जा रहा है कि शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जो हैं की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक के बाद NEET UG exam date 2022 पर अंतिम फैसला लिया जाएगा। तो अब जल्द ही मतलब कि धर्मेंद्र प्रधान की बैठक होगी और आपके लिए खुशखबरी आने वाली है। तो थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।